टोटल वैकेंसी का जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो क्या रहने वाला है। साथियों दिल्ली पुलिस की अगर अपन बात करते हैं तो यहाँ पे देखो दिल्ली पुलिस वैकेंसी में पाँच हज़ार छप्पन मेल कैंडिडेट्स है और फीमेल कैंडिडेट्स चौबीस सौ इक्यानवे पोस्टें हैं। आयु सीमा की अगर अपन बात करते हैं, आयु सीमा को लेकर के काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन भी आपके मन में रहता है। जो खासकर जो नए स्टूडेंट्स अभी पहली बार ही दिल्ली पुलिस का फॉर्म भरेंगे उनके मन में काफ़ी अठारह साल से पच्चीस साल, अभी अट्ठारह से पच्चीस साल जनरल कैटेगरी वालों के लिए है। ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस इन कैटेगरीज को कुछ छूट भी दी जाती है, जिनमें ओबीसी कैटेगरी को यहाँ पे तीन साल की छूट दी जाती है, एससी कैटेगरी को पाँच साल की छूट दी जाती है और एसटी कैटेगरी को यहाँ पे पाँच साल की छूट है वो दी जाती है। योग्यता साथियों ओनली फॉर बारहवीं पास, अगर आपने बारहवीं पास कर रखी है तो आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, लेकिन आपको ड्राइविंग लाइसेंस की रिक्वायर्ड पड़ती है। ड्राइविंग लाइसेंस आपको बनवा लेना है। और मूल दस्तावेज और आपको क्या चाहिए होंगे, यानी कि ये जो दस्तावेज है ना ये आपको एग्जाम के टाइम पे चाहिए होंगे। भाई फॉर्म भरते समय तो आप ओनली फॉर बारहवीं की मार्कशीट से और ड्राइविंग लाइसेंस से भर सकते हो, लेकिन अन्य डॉक्यूमेंट्स भी आपको यहाँ पे चाहिएंगे। बारहवीं की मार्कशीट, मूल बारहवीं की मार्कशीट चाहिएगी आपको। इसके अलावा ड्राइविंग लाइसेंस है वो चाहिए। ये आपके लाइट ड्राइविंग लाइसेंस है ना वो भी चल जाएगा, यानी कि अगर आपके पास में दो महीना तीन महीना पुराना भी लाइसेंस है वो भी यहाँ पे वैलिड रहेगा। यूँ नहीं कि साल भर पुराना है, दो साल पुराना, अगर आपके पास में दो महीना तीन महीना पुराना ड्राइविंग लाइसेंस है वो भी यहाँ पे वैलिड रहेगा। इसी के साथ में देखो कुछ चीज़ें आपको यहाँ पे, यानी कि कुछ दस्तावेज आपको नए भी बनवाने हैं, जैसे कि जाति प्रमाण पत्र, ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट्स हैं, ओबीसी वाले कैंडिडेट्स हैं, उनको जाति प्रमाण पत्र है वो नया बनवा लेना है। ईडब्ल्यूएस और ओबीसी वाले कैंडिडेट्स को यहाँ पे जाति प्रमाण पत्र नया बनवा लेना है। दोस्तों मूल निवास प्रमाण पत्र, जहाँ के आप मूल निवासी हो वहाँ का एक मूल निवास प्रमाण पत्र है वो भी आपको बनवा लेना है। चरित्र प्रमाण पत्र और फिटनेस प्रमाण पत्र, ये दस्तावेज आपके पास में होने चाहिए। और देखो अपना जो सेपरेट यानी कि कंप्लीट ये चीज़ें आपके पास में होनी चाहिए। एग्जाम्स एसएससी करवा करवाएगा, यानी दिल्ली पुलिस का जो एग्जाम्स है वो एसएससी के द्वारा करवाया जाता है। और ये एग्जाम साथियों यहाँ पे सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, सीबीटी टेस्ट होता है, कंप्यूटर टेस्ट होता है। ये ऑनलाइन एग्जाम इसकी होती है सीबीटी के माध्यम से। एग्जाम्स का जो सिलेबस है, सिलेबस क्या रहेगा, एग्जाम्स टाइम क्या रहेगा, नेगेटिव मार्किंग कितनी रहेगी। एग्जाम सिलेबस में जीके और जीएस के 50 क्वेश्चंस आएंगे दोस्तों।
इंडिया लेवल की जीके रहने वाली है और जनरल साइंस यानी इंडिया लेवल की जीके में साथियों करंट अफेयर्स का काफ़ी बड़ा पोर्शन रहता है। रिसेंटली जो भी स्पोर्ट्स के इवेंट हुए हैं उनका करंट अफेयर्स में से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो 50% में से करंट अफेयर्स में से क्वेश्चन आएंगे और जनरल साइंस में से यहाँ पे क्वेश्चन आएंगे। तो जीके और जीएस दोनों में से यहाँ पे है 50 क्वेश्चंस है वो आपसे पूछे जाएंगे। रीजनिंग्स के यहाँ पे 25 क्वेश्चन आएंगे। रीजनिंग जो सब्जेक्ट है उसमें 25 क्वेश्चन आएंगे। मैथ में यहाँ पे ओनली फॉर 15 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और कंप्यूटर जीके के यहाँ पे 10 क्वेश्चन आपके आएंगे। साथियों ये टोटली 100 क्वेश्चंस होंगे ना, 100 क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको 90 मिनट का टाइम आपको यहाँ पे दिया जाएगा। कितना टाइम दिया जाएगा? 90 मिनट का यहाँ पे टाइम दिया जाएगा 100 क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। अगर आपने 4 क्वेश्चन गलत कर दिए ना तो एक आपका सही वाला क्वेश्चन है ना वो भी काट लिया जाएगा। तो नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे 1/4 है, चार है। काफ़ी एसएससी के एग्जाम्स ऐसी होती है जिनमें नेगेटिव मार्किंग 1/3 होती है, लेकिन दिल्ली पुलिस में नेगेटिव मार्किंग 1/4 है। साथियों मेन पॉइंट पे आते हैं। सर कट ऑफ 2020 वाली कट ऑफ क्या रही थी? जो 5800 पोस्टें थी उनमें कट ऑफ क्या रही थी? मेल कैंडिडेट्स और फीमेल कैंडिडेट्स दोनों की मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ। जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ रही थी वो रही थी बहत्तर पॉइंट बीस, बहत्तर पॉइंट बीस जनरल कैटेगरी वालों की कट ऑफ रही थी। वहीं जनरल फीमेल यानी जनरल महिला की कट ऑफ छप्पन पॉइंट बहत्तर रही थी। ओबीसी की अगर अपन कट ऑफ की बात करें तो साथियों 68 यहाँ पे ओबीसी मेल कैंडिडेट्स की रही थी, वहीं तिरपन पॉइंट चालीस यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट्स की कट ऑफ रही थी। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस की बासठ पॉइंट पचास रही थी और यहाँ पे महिला कैंडिडेट्स की रही थी चौवालीस पॉइंट नब्बे। अगर एससी कैटेगरी की बात करें तो सत्तावन परसेंट यहाँ पे रही थी इनकी कट ऑफ, यानी 100 में से जिसके सत्तावन नंबर आ गए वो एससी कैटेगरी से सेलेक्ट हो गया और वहीं पैंतालीस पॉइंट चौवन रही थी महिला कैंडिडेट्स की। एसटी की अगर अपन बात करें तो पैंसठ कट ऑफ रही थी मेल कैंडिडेट्स की, पैंसठ कट ऑफ रही थी एसटी की, और फीमेल कैंडिडेट्स की यहाँ पे उनचास पॉइंट बत्तीस कट ऑफ रही थी, वो फीमेल कैंडिडेट्स की रही थी। साथियों दिल्ली पुलिस का फिजिकल है, फिजिकल भी इतना ज़्यादा हार्ड नहीं है, नॉर्मली फिजिकल है। फिजिकल के ऊपर भी अपन डिटेल्स हैं नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो इस वीडियो वाली जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।